दोस्तों ये है भारत की स्काइस्क्रैपर सिटी मुंबई जिसे इंडिया का फाइनेंसियल और फैशन कैपिटल भी कहा जाता है। खूबसूरत बीचेज, यहां का वाड़ा पाव, फिल्म इंडस्ट्री, मॉडर्न रोड्स और इंफ्रस्ट्रक्चर जैसी चीजें हम सभी के ध्यान आने लगती हैं। भारत का ये मॉडर्न शहर आज पूरे विश्व में अपनी एक अलग पहचान बनाता जा रहा है। भारत की राजधानी दिल्ली के बाद, पॉपुलेशन वाइज मॉंबाई, भारत का दूसरा सबसे बड़ा और विश्व का नवाज सबसे बड़ा शहर है, जिसकी कुल आबादी धाई करोड के आसपास है। इस शहर को माया नगरी या सपनों का शहर भी कहा जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि हर साल लाखों की तादात में देश के कोने कोने से लोग अपने सपनों को सच करने के लिए इस शहर में आते हैं। वैसे यह कहना भी गलत नहीं होगा जो भी इस शहर में आता है वह हमेशा के लिए यहीं का होकर रह जाता है 310 बिलियन डॉलर से अधिक की GDP के साथ यह शहर भारत का सबसे अमीर शहर भी है मुंबई शहर को पहले बॉम्बे नाम से जाना जाता था इस शहर को बॉम्बे नाम एक ब्रिटिश शासक ने दिया था बॉम्बे शब्द पुर्तगाली भाषा से निकला है जिसका अर्थ अच्छी खाड़ी है प्राचीन तथ्यों के अनुसार मौर्य वंश, सिलहारा वंश, पुर्तगालियों तथा ब्रिटिश सरकार ने मुंबई पर शासन किया था मुंबई में ही भारत की प्रथम यात्री रेलवे लाइन बिचाई गई थी मुंबई में स्थित मुख्य रेलवे स्टेशन, मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन है जिसे छत्रपती शिवाजी टर्मिनस के नाम से जाना जाता है ये एक हिस्टोरिकल ट्रेन स्टेशन के साथ यूनेसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है मुंबई शहर इस्टैंड वर्ग किलोमीटर का एक द्वीप है और इसे पुरानी मुंबई या दक्षणी मुंबई भी कहा जाता है वही मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन 6,308 वर्ग किलोमीटर में फैला है जिसमें ग्रेटर मुंबई, ठाने, कल्यान डोंबिवली, नवी मुंबई, उलहास नगर, भिवंडी निजामापुर, वसई विरार, मीरा भयंदर और पनवेल शामिल दोस्तो, आज मुंबई को दुनिया के बड़े बड़े शहरों जैसे न्यू यॉर्क, सिंगापुर, टोक्यो से कंपेर किया जाता है यह देश का दूसरा सबसे बड़ा महानगर तो है ही साथ में इस शहर में देश और दुनिया के सबसे ज्यादा मिलियनेर्स रहा करते हैं जनसंख्या के मामले में मुंबई दुनिया के टॉप पांच शहरों में से एक है जिसमें इसका महानगरी एक शेतर भी शामिल है जिसे मुंबई MMR के रूप में जाना जाता है और इसी वजह से धारावी को वर्ल्ड की वन ओंफ दे मोस्ट डेंसली पापुलेटेड एरिया की लिस्ट में रखा गया है मुंबई का महालक्ष्मी रेसकोर्स भारत के सबसे पुराने और सबसे प्रतिष्ठित होर्स रेसिंग ट्रैक में से एक है मुंबई महाराष्ट्र का सबसे बड़ा शहर है और देश की अर्थ व्यवस्था में इसके महत्वपूर्ण योगदान को देखते हुए यह भारत का टॉप फाइनेंशल एंड कमर्शल हब है मुंबई की करेंट GDP 840 बिलियन यूएस डॉलर है चीजों को परिप्रेक्ष में रखने के लिए महाराष्ट्र का GSDP यानि Gross State Domestic Product 435 बिलियन यूएस डॉलर है जो भारत की GDP का 12.9 ठार प्रतिशत है मुंबई की अर्थ व्यवस्था, Banking Insurance, Financial Services, Consumer Packaged Goods, Import-Export, IT और Bollywood Film Industry जैसे सेक्टर्स पर निर्भर करती है अब क्योंकि यह भारत की वित्तिय राजधानी है, मुंबई में भारतिय Reserve Bank, Bombay Stock Exchange, National Stock Exchange of India जैसे देश के सबसे महत्वपूर्ण Financial Head Offices है जिससे की मुंबई की एकोनामी को काफी तेजी से बूस्ट देखने को मिल रहा है शहर में आपको Modern Transport System जिसमें Monorail, Metro और बस की Connectivity काफी अच्छी तरह देखने को मिलेगी मुंबई का जवाहरलाल नहरू सीपोर्ट भारत का सबसे बड़ा सीपोर्ट है जहां से हर महीने लाखों मिलियन डॉलर का ट्रेड किया जाता है यहां की गगन चुम्बी इमारतें इस शहर की आधुनिकता का प्रतीख है वहीं दही हांडी और गणेश उत्सव की धूम यहां की धार्मिक छवी को उजागर करती है हाजी अली दरगाह में मन्नतों के धागे हो या लक्ष्मी मंदिर में कतार में खडड़ है लोग जुहु चौपाटी में स्ट्रीट फूड की महक हो या शाम के वक्त समुद्र के आगोश में समाता सूरज ये सब इस शहर की भागदौद भरी जिन्दगी में भी सुकून के कुछ पल दे जाते हैं